निशिकांत जी, आपका बहुत स्वागत है IndiaTV पर। और मैं दर्शकों के लिए केवल बता दूं, क्योंकि आज इतनी तीखी राजनीति चल रही है bjp और congress के बीच में, खास करके राहुल गांधी जिस तरीके से हमलावर हैं, तो राहुल गांधी की सांसदी तो अभी गई है कोर्ट के जरिए, ये अलग बात है, लेकिन उनकी सांसदी निरस्त की जाए, लोकसभा की उनकी जो सदस्यता है वो जानी चाहिए, इसकी पहल जो है वो nishikant dubey जी ने की थी।
आपका भी।
प्रिविलेज कमेटी में शिकायत करके वो मामला आगे बढ़ता, उससे पहले कोर्ट के जरिए उनकी उनको सजा हो गई और फिर उनकी सदस्यता जो है वो बर्खास्त हो गई, ये अलग बात है। लेकिन निशिकांत जी, आपकी चाहत जैसे भी पूरी हुई हो दीगर बात, लेकिन राहुल गांधी की सेहत पर कोई फर्क पड़ा हो ऐसा नहीं लगता। वो तो अभी भी अडानी अडानी कर रहे हैं और इनफैक्ट वो तो ये कह रहे हैं कि लोकसभा में उनके जिस भाषण की वजह से आप वो मामला प्रिविलेजेस कमेटी में लेकर के गए थे, उसी भाषण की वजह से उनकी लोकसभा की सीट छीनी गई, उसी बहाने से, उसी से डर के, ताकि वो पार्लियामेंट के अंदर दोबारा वो मुद्दा ना उठा पाए।
सौरभ जी, ये जो पार्लियामेंट है इसमें आर्टिकल 105 है, जिसके आधार पर कि एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को एक प्रिविलेज है कि वो बेबाक तरीके से बिना किसी डर किसी भय के जो है किसी मुद्दे को उठा सकता है। लेकिन जब आर्टिकल 105 ये अधिकार देता है तो उसी में वो कहता है कि लोकसभा को या राज्यसभा को एक रूल बनाना चाहिए। और आज तक उन्नीस सौ बावन से इस पार्लियामेंट में जो कुछ भी हुआ वो रूल्स रेगुलेशन के आधार पर हुआ, संविधान के अनुसार हुआ। और उसका सीधा सीधा नियम यह है, और जो मैंने प्रिविलेज उठाया उसमें मैं आपको बताऊं कि 1976 में सुब्रमण्यम स्वामी जी की सदस्यता जो है ले ली गई थी, इसी congress की सरकार ने ली थी। अब यहां जो है दूसरा सवाल है, राहुल गांधी जी ने कई एक चीजें माननीय प्रधानमंत्री जी के ऊपर कही, अडानी जी के नाम लेते लेते उन्होंने प्रधानमंत्री जी की बात कही।
जी
अब लोकसभा का नियम है तीन सौ बावन और तीन सौ तिरपन,
जी
353 ये कहता है कि यदि आप उस सदन के किसी सदस्य के ऊपर किसी प्रकार का कोई आरोप लगाना चाहते हैं तो आपको लोकसभा स्पीकर को उसका नोटिस देना पड़ेगा। माननीय प्रधानमंत्री जी लोकसभा के सदस्य हैं, वो राज्यसभा के सदस्य नहीं है मनमोहन सिंह जी की तरह। आप लोकसभा के सदस्य होने के नाते, माननीय प्रधानमंत्री होने के नाते, आप जब उनके ऊपर कोई आरोप लगा रहे हैं तो आप नोटिस देंगे ना।
जी ठीक है।
दूसरा, और तीन सौ तिरपन ये कहता है और उसी में तीन सौ बावन ये कहता है कि जो आदमी डिफेंड करने के लिए उस लोकसभा में मौजूद नहीं है, उस सदन में मौजूद नहीं है, तो आप उनके ऊपर किसी प्रकार का कोई आरोप नहीं लगा सकते। अब आप समझें, अब आप समझें कि आपने जो है अडानी अडानी अडानी, अरे देश में कई एक मुद्दे हैं। अडानी के कोई मुद्दे को यदि आपको उठाना है तो आप उसका नाम लेके नहीं उठा सकते। आप उठाइए कि कोई कंपनी है, उसने ये काम कर दिया, उसने देश का नुकसान कर दिया, उसको ब्लैक मनी आ गई, उसको कहीं से एफडीआई आ गई, तो उन्होंने सारे रूल्स का वायलेशन किया। इसीलिए जब मैं प्रिविलेज कमेटी में गया तो प्रिविलेज कमेटी में मैंने तीन बातें कही कि उन्होंने तीन तरह के प्रिविलेज का हनन किया जिसके आधार पर कि उनकी सदस्यता जानी चाहिए। एक, जो उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर बोला, उसमें उन्होंने नोटिस नहीं दिया माननीय प्रधानमंत्री जी को, इस कारण से उनकी सदस्यता जानी चाहिए।
जी।
दूसरा, जब वो विदेश गए तो जिस तरह सुब्रमण्यम स्वामी विदेश गए और उन्होंने माननीय इंदिरा गांधी जी के ऊपर क्वेश्चन उठाया और जिस तरह से उन्होंने बाहर के फोर्सेस को लाने की बात कही कि अमेरिका को आ जाना चाहिए, यूरोप को आना चाहिए, सबको जो है लोकतंत्र को बचाने के लिए आना चाहिए। आप ये समझिए कि भारत का लोकतंत्र वाइब्रेंट लोकतंत्र है, उसके बारे में जिस तरह से क्वेश्चन किया। और तीसरा, जब स्पीकर ने उनके भाषण को एक्सपंज कर दिया, उसके बाद भी अंदर और बाहर उन्होंने कहा कि मेरा भाषण एक्सपंज हो गया, मेरा भाषण एक्सपंज हो गया, और उसका नियम कॉल और सदर साफ कहता है कि स्पीकर के किसी भी डिसीजन के ऊपर कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सदन के अंदर या सदन के बाहर या कोई बाहर का आदमी, इवन पत्रकार भी यदि कहता है या प्रेस भी कहता है, तो प्रेस की आजादी की भी स्वतंत्रता नहीं है। जो स्पीकर का डिसीजन है वो अल्टीमेट है और ये सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होने के बाद भी ये तय हो गया है। तो स्पीकर का ने जो एक्सपंज किया उनके भाषण को, उसके ऊपर सदन के अंदर सदन के बाहर बोलते रहे, तो उनके ऊपर तीन तरह के प्रिविलेज है और ये तीनों प्रिविलेज इतना बड़ा है जिसमें उनकी सदस्यता जानी चाहिए।
ठीक है, मैं अब केवल इतनी बात, आपने सारे नियम बता दिए, मैं इतना आपसे समझना चाहता हूं कि अब वो अपील में गए हैं, हो सकता है अपील से उनको रिलीफ मिल जाए। अभी एक सांसद जो है जिनकी सदस्यता चली गई थी वो दोबारा उनकी सदस्यता बहाल हो गई है, तो फर्ज कीजिए उदाहरण स्वरूप राहुल गांधी के साथ ऐसा हो जाता है, तो क्या उसके बाद भी आप जो ये प्रिविलेज में लेकर के गए हैं मामला, ये बरकरार रहेगा?
वो तो बरकरार है, उनके संसद सदस्यता खत्म होने के बाद भी जो है ये बरकरार है, प्रिविलेज मेरा खत्म नहीं हुआ है और हम उनको सजा दिलाना चाहते हैं।
ठीक ठीक,
तो मेरा जो प्रिविलेज है, प्रिविलेज खत्म नहीं होता है, प्रिविलेज कायम रहेगा और हम प्रिविलेज को इंसिस्ट करते हैं।
तो ये ये आपने दर्शकों के लिए एक बड़ी अहम बात बता दी कि अगर वो अपनी सजा माफ करा के कोई राहत लेकर वापस लोकसभा पहुंच भी जाते हैं तो ये प्रिविलेज का जो सवाल है ये खड़ा रहेगा, अभी भी उनके सर पर, उनकी सदस्यता पर एक तलवार और लटकती रहेगी। बहरहाल ये तो ये तो कानूनी और नियमों की बात हुई। अब मैं इसकी पॉलिटिक्स की बात आपसे निशिकांत जी करना चाहता हूं। सवाल लोगों के मन में यह है कि ये जो कुछ हुआ इसका फायदा नुकसान किसको होगा? राहुल, बहुत से लोगों को लगता है राहुल गांधी को इसका फायदा पहुंचेगा। अभी कर्नाटक में चुनाव होने जा रहे हैं, वहां जाके वो इस बात का इस, इस बात की सिंपैथी नहीं उठाएंगे, लोगों के सामने इस बात को नहीं रखेंगे, देखिए मेरी तो सदस्यता तक छीन ली गई, मेरा घर छीन लिया गया, इस तरीके का व्यवहार मेरे साथ हुआ है, मैं कौन से परिवार से आता हूं, उस परिवार के व्यक्ति के साथ कैसा बर्ताव किया जा रहा है, और इसका नुकसान सीधे सीधे आपकी पार्टी को नहीं होगा।
देखिए, मैं जिस पार्टी से हूं ना, या हमारी जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, वो परिवार से बड़ी पार्टी और पार्टी से बड़ा देश।
सवाल देश का है, सवा, सवाल जो है वोट बैंक की राजनीति का नहीं है, नफा नुकसान का नहीं है। सवाल यह है कि यदि कोई गलत है और इसके कारण यदि पॉलिटिकल आपको कोई बड़ा नुकसान भी हो जाए तो कोई इससे फर्क नहीं पड़ता है। सवाल यह है कि आपको देश की अस्मिता बचानी है कि नहीं। देश में जो ये परिवारवादी पार्टी है और जो अंग्रेजी मानसिकता के लोग हैं, मैं आपको एक कदम आगे बढ़कर कहना चाहता हूं, अटल बिहारी वाजपेयी जी यदि धोती पहनकर इस देश के प्रधानमंत्री बने तो इसी तरह के जो अंग्रेजीदार लोग थे और जो परिवारवादी पार्टियां थी, उन्होंने उनको कभी एक्सेप्ट नहीं किया। आज यदि एक गांव गरीब का आदमी, चाय बेचने वाला कोई आदमी देश का प्रधानमंत्री हो गया तो आप सोशल मीडिया पर देख लीजिए, अंग्रेजी मीडिया पर देख लीजिए, अंग्रेजी बोलने वाले लोगों को देख लीजिए, और खासकर जो परिवारवादी पार्टियां हैं जो कि डायनेस्ट पॉलिटिक्स रखना चाहती हैं, उनको किसी को भी नरेंद्र मोदी जी पसंद नहीं है।
जी।
आप देखिए उनका कौन विरोध कर रहे हैं, उनका विरोध तेजस्वी यादव कर रहे हैं, उनका विरोध अखिलेश यादव कर रहे हैं, उनका विरोध उद्धव ठाकरे कर रहे हैं, उनका विरोध स्टालिन कर रहे हैं। ये सारे लोग जो है वो परिवारवादी पार्टियां हैं, उनका विरोध राहुल गांधी जी कर रहे हैं। यदि आप देखेंगे तो जो बड़े बाप के बेटे हैं या जिनके फादर पॉलिटिक्स में बहुत आगे हो गए या अंग्रेजीदार लोग हैं, वही उनका विरोध कर रहे हैं। गरीब लोग विरोध नहीं कर रहा है, गरीब लोग उनको वोट दे रहा है, इसीलिए वो दो बार जो है ज्यादा बहुमत से सरकार बनाए।
नहीं, लेकिन निशिकांत जी, अब आप देखिए, अब आप उन पार्टियों को कुछ भी कहते रहिए, आप उनको आ, बड़े बड़े बाप की या या उनके पिता कामयाब पार्टी चला रहे थे उनकी संतान कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, परिवारवादी कह लीजिए, अंग्रेजी दान कह लीजिए, भाई उनकी लेकिन एक राजनीतिक हैसियत है, तभी तो आप उनसे चुनाव में भिड़ते लड़ते हैं ना।
तो जो राहुल गांधी,
अखिलेश यादव हो, कोई भी हो, ऐसे ही राहुल गांधी है, तभी तो राहुल गांधी का नाम दिन भर आप लिए रहते हैं ना, वरना nishikant dubey क्यों राहुल गांधी के पीछे पड़ेंगे? राहुल गांधी कुछ है तभी तो आप उनकी सदस्यता लेना चाहते हैं ना।
राहुल गांधी क्या है सौरभ जी, आप का मैं बहुत सम्मान करता हूं और मैं आपके न्यूज को लगातार जो है पिछले 10-15 साल से मैं लगातार एंकर के तौर पर जो है आपको बहुत ही जीनियस एंकर मानता हूं। आप ये बताएं कि जो congress पार्टी, जो उनके पिताजी 407 सीट लेकर आए, आज दो बार से 2014 और 2019 में वो लीडर ऑफ द अपोजिशन का पद नहीं पा रहे, 50 सीट तक नहीं पा रहे हैं। हमारे लिए राहुल गांधी की क्या हैसियत होगी? भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के तौर पर यदि आप देखिए तो कोई हैसियत नहीं है। 50 सीट वाली पार्टी जो है वो तो रीजनल पार्टी की तरह होगी। congress पार्टी कहां जीत रही है, क्या जीतने वाली है? हमने जो राहुल गांधी के ऊपर क्वेश्चन उठाया है ये उस मानसिकता के ऊपर उठाया है जो इमरजेंसी की मानसिकता थी, जिसने कि इस देश में लोकतंत्र को खत्म किया, जिसने अंग्रेजों को अंग्रेजों को भारत छोड़ने का यदि दावा करती है congress, और बाहर जाकर यदि यूरोप और अमेरिका को हमारे देश के अंदर जो है लाने की बात करती है। और अभी आपने देखा कि उसका क्या रिपरकशन हुआ कि जर्मनी ने जो है हमारे ऊपर क्वेश्चन उठाया। तो ये जो मानसिकता है, इस मानसिकता से लड़ने की आवश्यकता है और इसीलिए हम राहुल गांधी राहुल गांधी बोलते रहते हैं। नहीं तो राहुल गांधी में हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि राहुल गांधी अपना खुद का चुनाव अमेठी से हार कर जो है वायनाड चले गए, उनका कोई
तो राहुल अच्छा तो फिर मैं फिर मैं एक बार फिर समझना चाहता हूं, राहुल गांधी किस चीज को रिप्रेजेंट करते हैं आप, जिसकी वजह से आप राहुल गांधी राहुल गांधी करते हैं?
राहुल गांधी एक परिवारवादी जो डायनेस्टी, जो हमने अंग्रेजों को भगाया, जो यहाँ जो है हमने राजा महाराजाओं को भगाया, जो भारत में एक लोकतंत्र कायम हुआ, उस लोकतंत्र के रास्ते में आज भी कांग्रेस पार्टी के युवराज जो है राहुल गांधी। आज राहुल गांधी क्या है पार्टी में, मैं आपको बताऊं, सारे डिसीजन राहुल गांधी जी लेते हैं। मैं आपको बताऊं कि वो राहुल गांधी जी पार्टी के अध्यक्ष नहीं, राहुल गांधी जी यूपीए के चेयरपर्सन नहीं, राहुल गांधी ji leader of the party नहीं है। राहुल गांधी जी क्या है? मैं आपसे एक क्वेश्चन यदि सौरभ जी पूछूं कि कांग्रेस पार्टी में राहुल जी क्या है, आज राहुल जी सूरत के कोर्ट में जाते, मेरे जैसे एक मामूली सांसद हैं, लेकिन सूरत के कोर्ट में जाते हैं तो कांग्रेस के सभी मुख्यमंत्री उनके पीछे पीछे जाते हैं।
जी। कुछ नहीं है।
ये कौन सी मानसिकता है? वो जो मानसिकता है राजा महाराजा वाली जो मानसिकता है, डायनेस्ट को पीछे पीछे जाने की जो मानसिकता है, हम उस मानसिकता के कारण जो है राहुल गांधी के पीछे।
अब उनकी पार्टी उनको नेता मानती है निशिकांत जी, इसमें हम और आप कुछ नहीं कर सकते। अब उनकी पार्टी मानती है कि हाँ राहुल गांधी आ, आ, हमारे लीडर हैं, उनकी पार्टी ने बड़ा क्लियर कर दिया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी पार्टी चलाएंगे लेकिन नेतृत्व पार्टी का करेंगे राहुल गांधी। ठीक है,
राहुल गांधी जी को कांग्रेस मानती होगी, राहुल गांधी जी को भारतीय जनता पार्टी नेता नहीं मानती है ना। राहुल गांधी जी को एक साधारण सांसद हमारी पार्टी मानती है, इसीलिए हम उनके पीछे पड़े हुए कि साधारण सांसद जो है, ये जो देश के बारे में वो अनाप शनाप बातें कर रहे हैं, देश में जो विदेशी ताकतों को लाने की बात कर रहे हैं।
ठीक है।
जब वो कांग्रेस के अध्यक्ष हुआ करते थे, आपको पता है कि उन्होंने चीन के साथ एक कांग्रेस पार्टी का एग्रीमेंट कर लिया। इस तरह के जो तत्व हैं, इस तरह की जो मानसिकता है, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी लड़, कांग्रेस के बड़े नेता होंगे, हमारे लिए वो एक हमारी तरह ही साधारण सांसद हैं और मैं साधारण सांसद होने के नाते एक साधारण सांसद से लड़ रहा हूं।
लेकिन वो तो प्रधानमंत्री से नीचे किसी की बात ही नहीं करते। 2019 तक वो बात करते थे रफाल रफाल की, तब वो कहते थे चौकीदार चोर है, और आज वो अडानी के बहाने कहते हैं मोडानी। अब वो पूछते हैं बीस हजार करोड़ रुपया किसका लगा है, ये बता दीजिए।
आप ये बताइए कि देश से उनको माफी नहीं मांगनी चाहिए। उन्होंने 2018-19 के इलेक्शन में अंबानी अंबानी कहा, कहा राफेल की डील जो है अनिल अंबानी के लिए हुई। अभी पार्लियामेंट में उस दिन भाषण देते हुए वो कहते हैं कि अब अनिल अंबानी ऑफसेट नहीं बना रहा।
जब भारत सरकार ने यह कहा कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हमने राफेल का समझौता किया है और उसमें कोई भी प्राइवेट पार्टी इन्वॉल्व नहीं है, तो क्या 2018-19 में वो हमारी बात मान गए? वो इसी तरह से सीबीआई दफ्तर जाने की बात करते थे, इसी तरह के जो फ्रिंज एलिमेंट थे उनके साथ खड़े हो गए थे। आज जो हम अडानी अडानी जो जो भी फोर्सेस बोल रहे हैं, जो भी नेता बोल रहे हैं, क्या 2018-19 में वो राफेल की बात नहीं बोलते थे? अनिल अंबानी की बात नहीं बोलते थे? आज पता चला कि अनिल अंबानी का राफेल से कोई लेना देना नहीं है, कहीं कोई डील नहीं हुई, कहीं कोई ऑफसेट नहीं बना रहा है। क्या उन्होंने देश से माफी मांगी? लेकिन देश उनकी बात पर कितना विश्वास करता है, ये 2019 का इलेक्शन बताया कि हमारी सीटें 274-75 थी, वो 303 पर चली गई। और आज मैं फिर सौरभ जी कह रहा हूं कि जिस तरह से वो अडानी अडानी कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी अगले चुनाव में 400 से ज्यादा सीट जीतेगी।
जी। लेकिन वो एक बात बार बार कहते हैं, congress पार्टी भी पूछती है कि bjp के लोग अडानी को डिफेंड क्यों कर रहे हैं? अडानी एक बिजनेसमैन है, bjp के लोग क्यों बचाव में आ रहे हैं?
हम अडानी को अडानी को अडानी को कौन डिफेंड कर रहा है? लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अडानी को किस आधार पर आप उनका विरोध करेंगे? मैं एक छोटा सा, मैं कोई अडानी का स्पोक्समैन नहीं हूं और मैं अडानी को डिफेंड करने के लिए नहीं आया हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि यदि किसी बैंक के साथ यदि उसने पैसे देने में आनाकानी की होती, यदि कोई अकाउंट उसका एनपीए हो गया रहता, या किसी तरह की सीबीआई इंक्वायरी उसके खिलाफ चल रही होती, ईडी की इंक्वायरी चल रही होती, इनकम टैक्स की इंक्वायरी चल रही होती, किसी प्रकार की कोई इंक्वायरी चल रही होती और बैंक का पैसा यदि उन्होंने नहीं लौटाया होता, तब ना आप उसके ऊपर जांच करेंगे कि नहीं हमारा एक दिन इच्छा हुआ कि मैं सौरभ जी के खिलाफ जो है कोई स्टेटमेंट दे दूं, मैं कह दूं कि nishikant dubey चोर है, मैं कह दूं कि सौरभ जी चोर है, तो ऐसा ही हो जाता है दुनिया में, और कहें कि इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करो। ये तो बचपना है। मैं आपको बताऊं कि वो 4 बार के सांसद हो गए, लेकिन उनको पार्लियामेंट्री एथिक्स नहीं पता, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स नहीं पता, और उनको देश के बारे में कुछ नहीं पता है। आप देखिए, उन्होंने कहा कि मैंने आतंकवादी को देखा, आतंकवादी ने आंखों ही आंखों में मुझसे बात किया। यदि आतंकवादी को देखा तो क्या एक देश के नागरिक के नाते आतंकवादी को नहीं बता देना था? एक कलावती की कहानी उन्होंने पार्लियामेंट में बताई, आज तक कलावती नहीं मिली है।
जी।
तो केवल झूठा जो है, ये congress पार्टी का जो चरित्र है, दोहरा चरित्र है, उसमें राहुल गांधी जी जो है वो एक बच्चे की तरह हैं और इस देश को बचपने में ले जाना चाहते हैं, और उसी मानसिकता का हम विरोध करते
nishikant dubey जी, आज समय कम था लेकिन आपसे बात करने के लिए सवाल बहुत हैं, तो फिर किसी रोज और वक्त आपका लेकर के जरूर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, बहुत धन्यवाद।
हैं। धन्यवाद आपका, धन्यवाद IndiaTV का, धन्यवाद सौरभ जी आप।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।